HELLO DOSTO, यह है Learning Talks और Learning Talks में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम सब जानते हैं कि LOCKDOWN ने हमें काफ़ी परेशान किया है। जो कोरोना महामारी चल रही है उसके चलते काफ़ी सारे PLANTS भी बंद हो गए थे और अब समय आ गया है कि प्लांट को वापस चालू करने का। लेकिन जब हम CCM की बात करते हैं, Continuous casting की मशीन की बात करते हैं, तो हम देखते हैं कि बहुत सारे पॉइंट्स हैं जो हमसे छूट जाते हैं दोस्तों। तो मेरी एक ये छोटी सी कोशिश है कि हम इन सारे पॉइंट्स को एक बार देखें ताकि आप लोगों को भी पता चल सके कि कौन-कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं जो इतने दिनों बाद हमको मशीन चालू करना है तो उसमें हमारे लिए सहायक हो सकते हैं। और इसी एक छोटी सी कोशिश के साथ में मैंने कुछ एक छोटा सा वीडियो बनाया है। उम्मीद है कि आपको पसंद आएगा और आपके पास काफ़ी सारे कंसेप्ट्स भी क्लियर होंगे। तो Restart of CCM machine में कुछ पॉइंट्स है, जैसे कि इलेक्ट्रिकल पैनल से रिलेटेड है, पंप हाउस से रिलेटेड है, हाइड्रोलिक पावर पैक, सारे इंस्ट्रूमेंट, ऑपरेशन रिलेटेड पॉइंट है, कोल्ड ट्रायल है और हॉट ट्रायल है। तो हम इन सारे पॉइंट्स को एक एक करके देखेंगे और हम कोशिश करेंगे कि इन सारे पॉइंट्स को हम कवर कर सकें, जो कि प्लांट चालू करते समय, वापस से चालू करते समय ये सारे पॉइंट्स चेक हो सके और हम स्मूथली जो है हमारे Caster को हम चालू कर सकें। तो सबसे पहले हम शुरुआत इलेक्ट्रिकल पैनल से शुरुआत करते हैं दोस्तों। तो इलेक्ट्रिकल पैनल में जो सबसे पहला काम हमें करना है वो हमें देखना है कि जो हमारे पैनल के अंदर में मेन इनकमिंग का जो पावर आ रहा है, जो वोल्टेज आ रहा है, वो बराबर है या नहीं है। आ, उसके बाद में फिर हमें चेक करना है कि <coughs> जितने भी स्विचेस है वो हमको सब जो है वो बंद कर देना है शुरुआत में, और धीरे से पैनल को फिर ऑन करना है। उससे पहले भी हमको जो है वो एक हॉट ब्लोअर लेके जितनी भी गंदगी दो महीनों में जमा हुई है हमको वो सब कुछ क्लीन करना है। एक बार हम अर्थिंग की वैल्यू चेक कर लेंगे कितनी आ रही है, बराबर है या नहीं है। यूपीएस हमारा जो है वो बराबर है या नहीं है, उसको हम एक बार चालू कर लेंगे, चार्जिंग मोड में लगा देंगे। उसके बाद में after incoming voltage checking done, power on panel. तो इसके बाद जो है दोस्तों आपको पावर जो है अपना मेन CCM का उसको ऑन करना है दोस्तों। उसके बाद में switch on all switches MCB step wise, एक एक करके सारे स्विचेस जो है, एमसीबी जो है, एमसीसीबी जो है, वो सारा सब कुछ हमको चालू करना है। एसएमपीएस चालू करना है, उसको चेक करना है। सारे ड्राइव्स को एक एक करके चालू करना है, उसको चेक करना है। पीएलसी मॉड्यूल्स इन सबको चालू करना है और उसको चेक करना है। एचएमआई चालू करना है और इन सारी चीज़ों को रन मोड में डाल के हर एक इंस्ट्रूमेंट को हमको इंडिविजुअली इसको चेक करना है। और उसके बाद में इन सारी चीज़ों को हम चालू ही रखेंगे और एक तरीके का ये हमारा कोल्ड ट्रायल जैसा होगा इलेक्ट्रिकल, इसको कुछ देर तक चालू रखेंगे और उसके बाद में फिर हम देखेंगे कि कहीं पे कुछ प्रॉब्लम तो नहीं आ रहा है। इन केस कि हमें किसी तरह का कुछ प्रॉब्लम नोटिस होता है तो हम उस कंसर्न व्यक्ति से, चाहे वो मशीन सप्लायर का इंजीनियर हो, चाहे हमारे जीएम साहब हो, चाहे कोई एक्सपीरियंस पर्सन हो, उनसे हम कांटेक्ट करके इन सारे प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे।
आता है फील्ड इंस्ट्रूमेंट। जितने भी इंस्ट्रूमेंट्स लगे हुए फील्ड के अंदर में, जैसे प्रेशर ट्रांसमीटर है, टेम्परेचर ट्रांसमीटर है, पायरोमीटर है, टेम्परेचर लांस जो है, स्पीड इंडिकेटर्स जो है, मोटर्स जो है, वो सब कुछ बराबर काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें हमको चेक करना है दोस्तों। आता है पंप हाउस। तो पंप हाउस में जो है दोस्तों दो महीने का हमको काफ़ी एक अच्छा समय मिला। मुझे उम्मीद है कि सारे PLANTS में जो है आप लोगों ने वाटर टैंक जो है वो क्लीन किए होंगे, पानी खाली करके। नहीं भी किए होंगे तो अभी भी हमारे पास समय है, तो हम वाटर टैंक को खाली करके उसको साफ़ करेंगे बढ़िया से। उसके बाद में हम सारे टैंक्स को वापस से भर देंगे। पर जो हम लोग मोल्ड का पानी बोलते हैं या फिर प्राइमरी का पानी बोलते हैं, उसका हम क्वालिटी चेक कर लेंगे। सेकेंडरी के जो पानी है उसका एक बार क्वालिटी चेक कर लेंगे। सारे मोटर्स जो है वो step by step pump house के हम लोग चालू करेंगे, उसके करंट चेक कर लेंगे। उसके बाद में जितने भी पंप है और जो हमारी पाइपलाइन है, जितना हमको इनलेट या आउटलेट का प्रेशर चाहिए होता है, जितना मेन प्रेशर चाहिए होता है, वो हम सब कुछ सेट करेंगे इसमें। और उसके बाद में जो है इन सारे पंप हाउस के मोटर्स को जो है हम तीन से चार घंटे तक चालू रख देंगे। इससे ये होगा दोस्तों कि इन तीन चार घंटों में अगर किसी भी तरह का, का कुछ एबनॉर्मल अगर बिहेव करने लगे, कहने का मतलब है कि कुछ परेशानी अगर होगी तो वो हमारे सामने आ जाएगी। और उस केस में जो है दोस्तों हमको कंसर्न व्यक्ति से व्यक्ति से जो है वो फिर से हमको कांटेक्ट करना है और इन सारे प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना है। Hydraulic power pack, hydraulic power pack में जो है दोस्तों आ, मुझे उम्मीद है कि लॉकडाउन के पीरियड में जो हमें समय मिला है उसमें हमने हाइड्रोलिक टैंक्स में जो ऑलरेडी पहले से ऑयल भरे हुए थे हमने उनको खाली किया होगा या उस और फिर उसके बाद में साफ़ किया होगा हाइड्रोलिक टैंक। तो यही से पहला पॉइंट चालू होता है कि हमको सबसे पहला काम ही यही करना है कि हम हाइड्रोलिक ऑयल टैंकर को खाली कर लेंगे, उसके बाद में उसे वापस नए ऑयल से भरेंगे। जो ऑयल का टैंक है दोस्तों वो तुम्हारा वेस्ट नहीं जाएगा, उसको जो है आप लोगों को बंडल प्रेस मशीन में यूज़ कर सकते हो या कहीं और उसको यूज़ कर सकते हो दोस्तों। उसके बाद में हम पावर पैक चालू करेंगे। पावर पैक चालू करने के बाद में जो है हाँ बहुत सारे अलग अलग तरीके के पावर पैक में प्रेशर्स होते हैं, जैसे मेन प्रेशर हो गया, एंट्री साइड का जो सिलेंडर है उसका प्रेशर हो गया, एग्जिट साइड का जो सिलेंडर है उसका प्रेशर हो गया, हाइड्रोलिक पुशर का जो प्रेशर है। तो ये सारे प्रेशर हम चेक करेंगे बराबर है या नहीं है। अगर हमको कहीं से कुछ डाउट लगता है तो हम वॉल खोल के साफ़ भी कर सकते हैं, प्रेशर को वापस सेट कर सकते हैं। जैसे जिस टाइप का मशीन आपके पास लगा हुआ है, जितना जैसा प्रेशर का रिक्वायरमेंट है दोस्तों, उसके हिसाब से हम उसे सेट करेंगे। हो सकता है कि आपके पास में कॉनकास्ट इंडिया का मशीन हो, हो सकता है चिलमैक का हो, हो सकता है Electrotherm का हो, हो सकता है ट्रिपल एस का हो। तो अलग अलग ज़रूरतों के हिसाब से जैसे कंपनी सप्लायर ने आपको सजेस्ट किया है उसके हिसाब से हम लोग सारे प्रेशर सेट करेंगे दोस्तों।
इसके बाद में अगर आपके प्लांट में जो डमी बार है अगर वो हाइड्रोलिक ऑपरेटेड है तो डमी बार का भी हम लोग प्रेशर सेट करेंगे। उसके बाद में हम चेक करेंगे दोस्तों कि जितने भी हाइड्रोलिक से ऑपरेटेड होने वाले इंस्ट्रूमेंट है, जैसे कि स्लाइड गेट भी हो गया इसके अलावा, तो वो सब कुछ हम उसका प्रेशर चेक करेंगे, सेट करेंगे। ये सब कुछ सेट करने के बाद में एक हमारा हाइड्रोलिक पावर पैक रेडी हो जाएगा और हम जो है इसके बाद में पावर पैक को दो तीन घंटे तक चलने देंगे। और दो तीन घंटे चलने के बाद में दोस्तों हमको ये पता चल जाएगा कि क्या हमारा ऑयल गर्म हो रहा है या नॉर्मल है। हमारे पास में टेम्परेचर के इंडिकेशंस लगे होंगे वहाँ पे उसको नापने के लिए, उसे देखने के लिए, तो उससे हमको पता चल जाएगा दोस्तों कि हमारा टेम्परेचर बराबर है या नहीं है। अगर किसी तरीके का कुछ प्रॉब्लम नज़र आता है तो दोस्तों हम इसको फिर वापस से बदल सकते हैं, हम उसको चेक कर सकते हैं दोस्तों। इसके बाद आ, कुछ अदर पॉइंट्स ऐसे हैं कि जो चेक करना बहुत ही ज़रूरी है, जैसे कि हमारा कंप्रेसर बराबर काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। अगर कर रहा है बराबर काम तो फिर बेलो का प्रेशर हमारा सेट है या नहीं है। कहीं दो दो महीनों में, इन दो महीनों में बेलो पड़े पड़े कहीं जंग तो नहीं खा गया, पानी तो नहीं लग गया, कहीं स्क्रैच तो नहीं आ गया, कहीं हवा तो लीकेज नहीं कर रहा है, वो सब कुछ चेक करेंगे। स्ट्रोक लेंथ जो है वो चेक करेंगे कितना आ रहा है, कौन सा सेक्शन चला रहा है, उसके हिसाब से स्ट्रोक लेंथ बराबर है या नहीं है। इसके बाद में जितने भी लेडल है उनको हम गर्म करेंगे, टंडिश को गर्म करेंगे। ये सारे काम हम गर्म करने वाले चौबीस घंटे पहले ही कर लेंगे दोस्तों, ताकि बढ़िया से हमारा लेडल और टंडिश गर्म हो जाए। इसके बाद में जितने भी कंज्यूमेबल्स होते हैं, जैसे टंडिश नोज़ल हो गए, लॉन्चिंग पाइप हो गए, उसके बाद में नाइन्टी के का मसाला हो गया, उसके बाद में प्लग्स हो गए, और भी ऐसे बहुत सारे आइटम्स होती है दोस्तों, आप जानते ही हो। तो वो सारे कंज्यूमेबल्स हमारे पास में अवेलेबल है या नहीं है। ऐसा ना हो कि हम कास्टिंग चालू करने जाए और हमको पता चले कि यार ये चीज़ तो अब हमारे पास है ही नहीं। तो अगला दोस्तों है कि जो लाउंडर हमने बराबर बनाया नहीं बनाया है, उसको बढ़िया से गर्म किया नहीं किया है। इसके बाद में वाटर का पानी का पीपीएम कितना है, टीडीएस वैल्यू कितनी है उसकी। उसके बाद में सबसे मेन दोस्तों की बहुत सारे प्लांटों में ये कंप्लेंट सुनने में भी आई थी कि मोल्टिप जो है किसी ने भी निकाल के नहीं रखा था इस लॉकडाउन पीरियड में, सबने मोल्टिप वहीं पे छोड़ दिया था। इससे दोस्तों ये होगा कि दो महीने तक मोल्टिप आपका पानी में रहा और पानी में रहने से ये होगा कि वो मोल्टिप जो है अपनी सारी प्रॉपर्टीज़ खो देगा, इतने समय लंबे तक रहेगा तो वो ब्रेकडाउन भी हो सकते हैं दोस्तों। और ऐसा हुआ भी है, काफ़ी सारी कंप्लेंट्स भी आई है। आ, इसके बाद में जो है तो मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा कि मोल्टिव जो है वो नया ही डाले अगली बार। और स्प्रे नोज़ल जितने भी है सेकेंडरी के वो सारे सब कुछ एक बार क्लीन कर ले, जितनी भी पाइपलाइन है उन सबको एक बार फ्लश आउट कर ले, पानी इसमें से निकाल ले, कचरा गंदगी सब कुछ निकाल ले दोस्तों। ये क्लीन ये ये आप एक बार ये भी कंफर्म कर ले कि जो नया मोल्ड यूज़ कर रहे हैं हम वो भी बढ़िया से साफ़ करके उसे डाल रहे हैं या नहीं डाल रहे हैं, बराबर हम ग्रीसिंग कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं सारे इक्विपमेंट्स की, जहाँ जहाँ पर हमें ज़रूरत है, जहाँ जहाँ बेरिंग्स लगे हुए हैं और जहाँ जहाँ पर हमारे गियर ऑयल की ज़रूरत है गियर बॉक्स में जैसे खासकर, तो वो गियर ऑयल का फिलिंग कर ले, स्लाइड गेट बराबर काम कर रहा है या नहीं कर रहा है वो सब कुछ चेक कर ले। और कुल मिला के कहने का मतलब है कि जितनी भी हमारी आरटीसी की कंडीशन है वो फुलफिल हो रही है या नहीं हो रही है, उसको एक बार हम क्रॉस चेक कर ले। अगर किसी भी तरीके से कहीं पे कुछ भी कमी नज़र आती है तो दोस्तों मैं यही उम्मीद करता हूँ कि आप कंसर्न व्यक्ति से जो है वो एक बार सजेशन ज़रूर लेंगे। हाँ, इसके बाद में दोस्तों हमको कोल्ड ट्रायल करना है मशीन का। तो जितने भी हमने पैरामीटर चेक किए हैं और जितने भी हमने मोटर्स वगैरह सबको इंडिविजुअली चेक किया है, तो उसके बाद में हम कोल्ड ट्रायल के लिए तैयार रहेंगे दोस्तों। उसके लिए हमें सबसे पहले ये करना होगा कि जितने भी हमारे रोलर्स हैं जैसे कि D R T, I R T, P C R T, वो सब कुछ हम चालू करके छोड़ देंगे कुछ समय के लिए। उसके बाद में जितनी भी आरटीसी की कंडीशन है उसको फुलफिल करेंगे। उसके बाद में हम डमी बार को जो है वो ऑपरेशन के तहत एमसीडी से या एसबीओ रूम से जो है वो मोल्ड के अंदर लेंगे। उसके बाद में कास्टिंग को हम धीरे से चालू करेंगे। कास्टिंग में दोस्तों मैं आपको सजेस्ट ये करूँगा स्टार्टिंग में कि दो मीटर से लेकर ढाई मीटर के बीच में आप स्पीड को रखें, उसे ज़रूरत से ज़्यादा तेज़ ना चलाएं। इसे आधे घंटे या एक घंटे तक जो है वो इसी तरीके से चलने दें, फिर धीरे से स्पीड बढ़ाएं। अब धीरे से स्पीड बढ़ाने के बाद में इसे आप तीन मीटर या सवा तीन मीटर तक भी ले जा सकते हो, ज़रूरत के हिसाब से, मशीन की कंडीशन के हिसाब से। ये सारी प्रोसेस जो है वो आपको पाँच से छः बार करनी है। कौन सी प्रोसेस? जो ढाई मीटर आपने कास्टिंग स्टार्ट किया था मोल्ड में डमी बार लेके, इस प्रोसेस से स्टार्ट करके उसको एक डेढ़ घंटे तक छोड़ देना है मशीन को तीन मीटर, सवा तीन मीटर, ढाई metre, two point eight, two point seven तक की स्पीड पे। मीन वाइल जब तक कि आपका कास्टिंग चलता रहेगा कुछ देर तक पाँच छः बार की प्रोसेस में, तो तब तक आप जो है वो टेम्परेचर अलग अलग ड्राइव्स के कितने आ रहे हैं, मोटर का कितना आ रहा है, ज़्यादा तो नहीं हो रहा है, करंट क्या है उसका, ऑयल लेवल कम तो नहीं हो रहा है, कहीं कुछ लीकेज तो नहीं है, कहीं से कोई ऐसी इंस्ट्रूमेंट या कोई सा ऐसा पार्ट तो नहीं मशीन का जो एबनॉर्मल बिहेव कर रहा है जो कि नहीं करना चाहिए, तो वो सारा सब कुछ हम जो है वो इस टाइम पीरियड में चेक कर लेंगे दोस्तों। इसके बाद में दोस्तों जो है वो जितने भी इंटरलॉक है वो सारा सब कुछ हम चेक कर लेंगे। इंटरलॉक से मेरा मतलब है कहने का कि अलार्म चेक कर लेंगे, ऐसा ना हो कि वहाँ पे पंप हाउस में पंप ट्रिप हो गया और यहाँ पे हमको अलार्म पता ही नहीं चल रहा है, सेकेंडरी ट्रिप हो गया अलार्म पता ही नहीं चल रहा है। तो दोस्तों मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा कि एक एक जो है वो इंटरलॉक लाइन से आपकी मशीन के हिसाब से जितनी भी चीज़ों का इंटरलॉक है वो सारे सब कुछ चेक कर ले, सारे अलार्म चेक कर ले कि बराबर है या नहीं है दोस्तों। इसमें एक और पॉइंट है कि जितने भी इमरजेंसी के टैंक है, जितने भी कहने से मतलब कि जो प्राइमरी का इमरजेंसी टैंक है वो बराबर चेक कर ले, फ्लो बराबर आ रहा है नहीं आ रहा है, क्वालिटी पानी की बराबर उसमें फिलअप है या नहीं है, कहीं टैंक आधा खाली तो नहीं है, तो वो फ्लो प्रेशर वगैरह सब कुछ चेक कर ले दोस्तों। इसके बाद।
के लिए रेडी हो जाएंगे दोस्तों। तो हॉट ट्रायल में जो है वो सबसे पहले आप जो प्रोडक्शन से रिलेटेड जो तैयारी रहती है हमारी, वो उसके कुछ पॉइंट मैंने यहाँ पे लिखे हैं, जैसे कि एनएफसी बराबर हमारा गर्म है या नहीं है वो चेक कर ले, कास्टिंग पाउडर है या नहीं है बराबर वो चेक कर ले, गर्म हो रहा है नहीं हो रहा है वो चेक कर ले। जो सबसे मेन है ऑक्सीजन, जब लांसिंग में काम में आती है, खासकर ऑक्सीजन की चाबी बराबर जगह पे है नहीं है वो चेक कर ले दोस्तों, नहीं तो वो एंड टाइम पे बिल्कुल भी चाबी नहीं मिलती उसकी। नाइट्रोजन पर्जिंग के लिए जो हम यूज़ करते हैं, ऑर्गन यूज़ करते हैं वो है या नहीं है, गैस कटिंग के लिए एलपीजी हमारे पास बराबर है या नहीं है, कटर हमारा काम कर रहा है नहीं कर रहा है, या कुछ नोज़ल के साइज़ गलत तो नहीं है। और दोस्तों इसके अलावा जो है वो लांसिंग पाइप, पर्जिंग पाइप वो सब कुछ चेक कर ले आप, डमी बार बोल्ट बराबर है या नहीं है, आ, बोल्ट लगा के भी देख ले एक बार, और एस्बेस्टस का शीट जो है वो है या नहीं है, और इस तरीके की जो छोटी बड़ी आइटम्स है वो सब कुछ हॉट ट्रायल के समय में वो सब कुछ तैयार कर ले। मैं तो कहूँगा कि ये सारी चीज़ें आप हॉट ट्रायल के समय भी कुछ ऐसे आइटम्स है जो चेक कर सकते हो, और कॉल ट्रायल के समय सॉरी दोस्तों, और हॉट ट्रायल के लिए फिर अपनी तैयारी करें। लेडल बराबर से गर्म है या नहीं है वो सब कुछ देख लो कि अगर बराबर है लेडल गर्म है तो दोस्तों फर्नेस से जो हम मेटल लेके आ रहे हैं वो पर्जिंग के बाद में हमको 1640 तक भी अगर मिलता है तो मेरे हिसाब से ये बहुत ही बढ़िया टेम्परेचर रहेगा। बहुत दिन बाद हम स्टार्ट कर रहे हैं प्लांट को तो इतना टेम्परेचर हमको चाहिए रहेगा। बाद में जब बाद में अगली हीट में जो है दोस्तों हम टेम्परेचर को और कम कर सकते हैं। कास्टिंग जो है मैं सजेस्ट आपको दोस्तों यही करूँगा कि जो वो लोअर स्टॉक में आप इसको चालू करो, मतलब कि छोटे-छोटे स्टॉक लेके चालू करो, आ, थोड़ा आराम से ही चलाए कास्टिंग को। ऑपरेटर जो है जितना ज़्यादा एक्सपीरियंस रहेगा वो उतना बढ़िया कास्टिंग को चला पाएगा और एक स्मूथली कास्टिंग जो है दोस्तों हमको देखने के लिए मिलेगी। तो दोस्तों इन्हीं सारे पॉइंट्स के तहत तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आ, ये सारे पॉइंट्स आपको ध्यान में ऑलरेडी पहले से तो हो गए, लेकिन फिर भी मैं सोचा कि एक बार ध्यान दे देना चाहिए, आ, एक ताकि कुछ भी एक छोटा सा पॉइंट अगर छूट रहा है, हो सकता है मुझसे भी छूटा हो तो वो ध्यान में आ जाए दोस्तों। तो इसी के साथ दोस्तों we wish you all a successful hot trial. उम्मीद करता हूँ कि आप सब जब भी लॉक प्लांट तो बहुत ही स्मूथली चालू करेंगे। Thanks for watching. अधिक जानकारी के लिए नीचे दिए गए बेल आइकन को दबाएं और चैनल को सब्सक्राइब करें। नीचे कमेंट बॉक्स में दोस्तों आप आ, कोई भी Steel plant से रिलेटेड सवाल है या कोई Steel plant के अलावा भी, चाहे वो जॉब से रिलेटेड हो, चाहे आपको कुछ जानना हो या Steel plant का ना भी हो लेकिन फिर भी आपको अगर कुछ जानना हो तो दोस्तों मेरी यही कोशिश रहेगी कि मैं आपके सारे सवालों का जवाब दे सकूँ। ये मेरा पहला वीडियो है और उम्मीद करता हूँ कि आप सबको ये पसंद आया होगा और इस पर अच्छे अच्छे आप कमेंट्स भी करोगे जो कि आपके लिए भी और मेरे लिए भी आगे चल के हेल्पफुल रहेंगे। और धन्यवाद दोस्तों, thank you.